Hello everyone, welcome back to My Channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको collarneckkurti cutting and stitching करना बताऊंगी। यह कुर्ती आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है। कुर्ती को बनाने के लिए तीन मीटर फैब्रिक का यूज किया है और यह फैब्रिक कॉटन का है। इसकी विड्थ है चौवालीस इंच पर। सबसे पहले हम टॉप पार्ट ये कटिंग करेंगे, तो इसके लिए हमें कपड़े को लंबाई से चार भागों में कर लेना है। इस तरह से लंबाई से हम कपड़े को चार भागों में कर लेंगे। कुर्ती की लेंथ रखी है साढ़े चौदह इंच, एक इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए और एक्स्ट्रा कपड़े को हमें हटा देना है। शोल्डर का मार्क लगाएंगे सात इंच पर और यहाँ से हम आर्मोल की लेंथ लेंगे। आर्मोल की लेंथ भी हमें सात इंच ही लेनी है। एक बॉक्स बना देंगे, आर्मोल में गहराई देंगे, एक इंच अंदर की तरफ मार्क लगाएंगे और आर्मोल में गहराई देंगे और आधे इंच पर हमें फ्रंट पार्ट में गहराई देनी है। उसके बाद फिटिंग का मार्क लगाएंगे। फिटिंग में चेस्ट की लंबाई बत्तीस इंच पर है। बत्तीस का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है। बत्तीस का चौथा भाग लेंगे आठ इंच और दो इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। नीचे तक लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो जितने भी आपकी फिटिंग की लेंथ हो उसमें हमें दो इंच प्लस कर देना है। अभी हम नेक का मार्क लगाएंगे। नेक की चौड़ाई रखी है तीन इंच और गहराई भी तीन इंच ही रखी है। यह मार्क फ्रंट पार्ट के लिए है। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना देना है और नेक का शेप दे देंगे। अभी हमें कटिंग कर लेनी है। बैक पार्ट को हटा देंगे और फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे। फ्रंट पार्ट में नेक में हमने जो मार्क लगाया था उसको कट करेंगे। इस तरह से फ्रंट पार्ट को हमें सेंटर से भी कट कर देना है क्योंकि हमें यहाँ पर पट्टियाँ लगानी है। तो इन दोनों पार्टों को हम अलग-अलग कर लेंगे। इस तरह अलग-अलग कर लेंगे। अभी हम बैक पार्ट को कट करेंगे। नेक की चौड़ाई रखी है तीन इंच और गहराई हमें आधे इंच पर रखनी है और इस तरह से गोलाई का शेप देते हुए कटिंग कर लेंगे। इस तरह। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो जितना भी कपड़ा बचता है हमारा उसको हम लंबाई से दो भागों में रख लेंगे। किसी भी एक कॉर्नर को हम उठाएंगे और ट्रायंगल शेप देंगे।
इस तरह से कमर का मार्क लगाएंगे। कमर की लंबाई है अट्ठाईस इंच। अट्ठाईस को हम चार से डिवाइड करेंगे। अट्ठाईस को चार से डिवाइड किया तो आया सात इंच और साथ में हमें एक से डेढ़ इंच प्लस कर देना है। तो यहाँ पर जो मार्क लगाया है मैंने वो साढ़े आठ इंच पर लगाया है और इन दोनों मार्कों को इस तरह मिला देंगे। अभी बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे। बॉटम पार्ट की लेंथ रखी है बत्तीस इंच, एक इंच ज़्यादा रख लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर बॉटम पार्ट की लेंथ जो रखी है मैंने वो तैंतीस इंच पर रखी है। इस मार्क को फॉलो करते हुए पूरे बॉटम में हमें मार्क लगा देना है और मार्क के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे। बॉटम की कटिंग होने के बाद जो भी कपड़ा बचा है हमारे पास उसकी हम बाजू निकालेंगे। इस तरह से हमें बॉटम की कटिंग कर लेनी है। अभी हम बाजू की कटिंग करेंगे तो बचे हुए कपड़े को हमें चार भागों में रखना है। इस तरह बचे हुए कपड़े को हम चार भागों में रख लेंगे। बाजू की लेंथ रखी है पंद्रह इंच, एक इंच हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा रख लेना है। उसके बाद आर्मोल की लेंथ लेंगे। आर्मोल की लेंथ साढ़े आठ इंच पर रखी है। जहाँ से हमारे बाजू की खुली साइड है वहाँ पे हम नीचे की तरफ ढाई इंच पर मार्क लगाएंगे और बाजू का शेप दे देंगे। और इस तरह से हमें बाजू का बॉटम लेते हुए इन मार्गों को मिला देना है और कटिंग कर लेनी है। सेंटर में एक कट लगा देना है। इस तरह से हमें बाजू की कटिंग कर लेनी है। कटिंग होने के बाद Stitching करेंगे। सबसे पहले हम टॉप पार्ट में पट्टी को स्टिच करेंगे। यहाँ पर मैंने दो पट्टियाँ ली है। एक पट्टी की चौड़ाई रखी है ढाई इंच और दूसरी की रखी है तीन इंच। एक पट्टी की चौड़ाई हमें ज़्यादा रखनी है। टॉप पार्ट के ऊपर पट्टी को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है, यानी दोनों की जो सीधी साइड है वो हमें अंदर की तरफ रखनी है और सिलाई लगा देनी है। इस तरह से सिलाई लगा देंगे। उसके बाद एक पट्टी को हमें रोंग साइड की तरफ पूरा ही डबल फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। और दूसरी पट्टी को आधा इंच हमें बाहर की तरफ रखना है। रोंग साइड की तरफ डबल फोल्ड करेंगे और आधा इंच बाहर की तरफ रखेंगे इस तरह से।
इस तरह से हमें पट्टियों को रेडी करना है। अभी हम बैक पार्ट में फ्रंट पार्ट को अटैच करेंगे तो दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे इस तरह से और शोल्डर पर सिलाई लगा देंगे दोनों पार्टों में। इस तरह से हमें शोल्डर को भी अटैच कर लेना है। उसके बाद कॉलर की कटिंग करेंगे। तो कॉलर की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम कॉलर का मेजरमेंट करेंगे। टॉप पार्ट के एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक हमें इंच टेप से मेजरमेंट कर लेना है। यह मेजरमेंट हमें हल्के हाथों से करना है, इंच टेप को आप टाइट नहीं करेंगे। इस तरह से अभी एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक कॉलर की जो लेंथ आई है वो साढ़े उन्नीस इंच पर आई है। कॉलर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पेस्टिंग लिया है। इस पेस्टिंग की चौड़ाई रखी है साढ़े पाँच इंच और लंबाई रखी है उन्नीस इंच। पेस्टिंग को हमें सेंटर से फोल्ड करना है इस तरह। यहाँ पर हमें एक आलपिन लगा लेनी है ताकि कटिंग करते समय ये हिले नहीं। जहाँ पर पेस्टिंग की फोल्ड वाली साइड है वहाँ से हम नेक की कटिंग करेंगे। नेक को गहराई में हमने तीन इंच पे रखा था तो यहाँ पर हम तीन इंच पर ही मार्क लगाएंगे और नेक की चौड़ाई तीन इंच पर रखी थी और डबल होने के बाद वो छः इंच पर होगी, तो यहाँ पर हमें छः इंच पर मार्क लगाना है इस तरह और इस मार्क को गोलाई में मिला देना है। अभी कॉलर की चौड़ाई लेंगे, ऊपर की तरफ एक इंच पर मार्क लगाएंगे इस तरह और इन सभी मार्कों को मिला देना है। कॉलर का मेजरमेंट करेंगे। कॉलर की लेंथ साढ़े उन्नीस इंच पर आई थी तो यहाँ पर जो कॉलर की लेंथ आनी चाहिए वो साढ़े नौ इंच पे आनी चाहिए। यहाँ पर जो कॉलर की लेंथ आ रही है वो बराबर आ रही है। तो इस तरह से हमें कॉलर का मार्क लगाते हुए कटिंग कर लेनी है। इस तरह से हमें कॉलर की कटिंग कर लेनी है। अभी हम एक फैब्रिक लेंगे। फैब्रिक की जो रॉन्ग साइड है उसके ऊपर हम कॉलर को रखेंगे और प्रेस की हेल्प से चिपका लेंगे। इस तरह फैब्रिक के रॉन्ग साइड की तरफ चिपकाएंगे। उसके बाद दूसरा फैब्रिक लेंगे और इन दोनों फैब्रिक की जो राइट साइड है वो हमें नीचे की तरफ रखनी है।
और कॉलर के ऊपर की तरफ यहाँ से ऊपर की तरफ लेते हुए सिलाई लगा देनी है। इस तरह से ऊपर की तरफ सिलाई लगा देनी है। अभी हम आधे इंच का फैब्रिक रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे और इसी के अकॉर्डिंग नीचे से कटिंग करेंगे। आधे इंच का फैब्रिक रखेंगे और कट कर देंगे इस तरह। उसके बाद हमें कॉलर को राइट साइड की तरफ करनी है और इसके ऊपर हम प्रेस कर लेंगे। अभी हम टॉप पार्ट में कॉलर को अटैच करेंगे। टॉप पार्ट के राइट साइड की तरफ कॉलर को अटैच करना है और कॉलर की भी राइट साइड हमें टॉप पार्ट के ऊपर रखनी है, यानी दोनों की जो राइट साइड है वो अंदर की तरफ होनी चाहिए। कॉलर के जिस फैब्रिक पर पेस्टिंग नहीं लगा है सबसे पहले हमें उसको अटैच करना है। दोनों की राइट साइड हम नीचे की तरफ रखेंगे और जिस फैब्रिक पर पेस्टिंग नहीं लगा है वहाँ से हमें कॉलर को अटैच करना है। इस तरह से एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक कॉलर को अटैच कर लेना है। उसके बाद कॉलर को रॉन्ग साइड की तरफ करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इस फैब्रिक को हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है और पूरे में ही सिलाई लगा देनी है। इस तरह से कॉलर को रेडी कर लेंगे। अभी हम फ्रंट पार्ट के दोनों पार्टों को अटैच करेंगे। जो पट्टी हमने आधे इंच पर आगे की तरफ निकाली थी उसके ऊपर हमें दूसरी पट्टी को रखना है और नेक से हमें नीचे की तरफ साढ़े तीन इंच पर मार्क लगाना है। इतना पार्ट हमारा खुला रहेगा और बचे हुए नीचे वाले पार्ट पर हमें सिलाई लगानी है। इस तरह से रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। उसके बाद बाजू को अटैच करेंगे। बाजू की राइट साइड नीचे की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। बॉटम को भी हमें आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करना है, सिलाई लगानी है। अभी बॉटम पार्ट में टॉप पार्ट को अटैच करेंगे तो दोनों की जो राइट साइड है वो हमें नीचे की तरफ रखनी है इस तरह और सिलाई लगा देनी है। इसी के अकॉर्डिंग फ्रंट पार्ट को अटैच करेंगे।
इस तरह से दोनों पार्टों को अटैच कर लेना है। उसके बाद अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग में सिलाई लगा देनी है नीचे बॉटम तक, और बॉटम को भी आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हमें फिटिंग और बॉटम को रेडी कर लेना है। बॉटम में आप पिको भी करा सकते हैं। टॉप पार्ट पर मैंने बटन का यूज किया है। मेरी जो कुर्ती है वो बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।